Welcome friends, आज के ट्यूटोरियल में हम ABACUS में डिवीजन करना सीखेंगे। डिवीजन में ABACUS बोर्ड की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हमें ओनली मेथड्स और कंसेप्ट्स को फॉलो करना है। जैसे हमारे पास यहाँ पे कुछ सम्स गिवन है, 36 divided by 3 is equal to 12। यहाँ पे हम 36 को 3 से डिवाइड करेंगे। पहले हम यहाँ पे देखते हैं जो 36 है वो यहाँ पे हमारा डिवाइजर है और जो 3 है वो डिविडेंड है। यहाँ पे हमें एक चीज का ध्यान रखना है कि जो फर्स्ट डिजिट होती है हमारी डिवाइजर की, अगर वो डिविडेंड से छोटी है तब हम उसके पार्टनर की हेल्प लेंगे, मींस नेक्स्ट वाले डिजिट को उसके साथ यूज करेंगे। अगर हमारा जो डिवाइजर की फर्स्ट डिजिट है वो डिवाइडेंड से छोटी नहीं है, उसके इक्वल है या उससे बड़ी है, तब हम नेक्स्ट वाले जो पार्टनर है, नेक्स्ट वाले डिजिट की हम हेल्प नहीं लेंगे। जैसे हम यहाँ पे देखते हैं 36 है, इसमें जो थर्टी जो 3 है 36 का फर्स्ट डिजिट वो हमारे डिवाइडेंड 3 के इक्वल है, मीन्स उससे छोटा नहीं है, तो यहाँ पे हम उसके पार्टनर की हेल्प नहीं लेंगे। यहाँ पे हम देखेंगे कि जो 3 है वो 3 के टेबल पर कहाँ पे लाई करता है। यहाँ पे हमें एक चीज का और ध्यान रखना है कि हमें यहाँ पे प्लेस वैल्यू शो करवानी है, मीन्स उसका आंसर जो प्लेस वैल्यू शो होगी वही हमारा आंसर में विजिबल होगा। जैसे 3 है, यहाँ पे हम देखते हैं वो 3 के टेबल में 1 पे आता है, तो यहाँ पे हम शो करेंगे 1, क्योंकि 3 divided by 3 is equal to 1। अब हम नेक्स्ट डिजिट देखते हैं 6। इसी तरह से जो 6 है वो 3 के टेबल में हम देखते हैं 2 पे आता है, इसीलिए जो इसकी प्लेस वैल्यू है वो है 2, तो हमारा आंसर आ जाएगा 12, means 36 divided by 3 is equal to 12। इसी तरह से नेक्स्ट सम है हमारे पास 82 डिवाइडेड बाय 2। यहाँ पे हम देखते हैं कि जो 2 है वो हमारा डिवाइडेंड है और जो 82 है वो हमारा डिविजर है। अगेन हम यहाँ पे वही रूल अप्लाई करेंगे जो है कि अगर हमारा डिवाइडेंड है वो हमारे डिवाइजर के फर्स्ट डिजिट से, फर्स्ट डिजिट जो है डिवाइडर डिवाइजर का वो हमारे डिवाइडेंड से छोटा है, तब हम नेक्स्ट पार्टनर को यूज करेंगे, अदरवाइज उसे ओनली एक उसी के साथ हम कैलकुलेशन परफॉर्म करेंगे। जैसे हम यहाँ पे देखते हैं कि जो 6 है, जो 8 है हमारे पास 82 का, वो 2 से बिग है, मीन स्मॉलर नहीं है, तो यहाँ पे हम ओनली 8 को यूज करेंगे, उसके साथ वाले पार्टनर 2 को यूज नहीं करेंगे। यहाँ पे हम देखते हैं कि जो 8 है वो 2 के टेबल पर कहाँ पे आता है। हम जानते हैं कि जो 8 है वो 2 के टेबल पर 4 के 4 उसकी प्लेस वैल्यू है, 4 पे जाता है, इसीलिए यहाँ पे हम शो करवाएंगे 4। नेक्स्ट डिजिट हम देखते हैं 2 है। अगेन हम यहाँ पे देखते हैं कि जो 2 है तो 2 2 के टेबल पर 1 पर आएगा, इसीलिए हम यहाँ पे शो करवाते हैं 1। इसी तरह से हमारा आंसर बन जाता है 41, means 82 divided by 2 is equal to 41।
इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा सम है, आप देख सकते हैं 96 divided by 4 is equal to 24 means 96 को हमने 4 पे डिवाइड करना है। पहले हम अगेन वही रूल अप्लाई करेंगे कि जो डिवाइजर का फर्स्ट डिजिट है अगर वो डिवाइडेंड से स्मॉल है तब हम पार्टनर की हेल्प लेंगे। यहाँ पे हम देखते हैं कि जो 9 है वो 4 से स्मॉल नहीं है, 4 से बिग है, तो यहाँ पे हम पार्टनर की हेल्प, नेक्स्ट वाले डिजिट की हेल्प, 6 की हेल्प नहीं लेंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो 9 है वो 4 पे किसी भी प्लेस वैल्यू पे नहीं होल्ड करेगा, कोई किसी प्लेस होल्डर वैल्यू पे नहीं लाई करेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जस्ट 9 से स्मॉल वाली वैल्यू को पिक करेंगे। जैसे 9 से बिल्कुल स्मॉल वाली वैल्यू है, जस्ट स्मॉल वैल्यू 8 है, और जो 8 है वो 4 पे 2 पे जाएगा, इसीलिए यहाँ पे हम शो करवाएंगे 2। Then हम क्या करेंगे, 9 में से जो 8 हमारी वैल्यू थी जस्ट स्मॉल वन 4 पे डिवाइडेड, तो उसे हम 9 में से माइनस कर देंगे। 9 माइनस 8 करेंगे तो हम देखेंगे हमारे पास आ जाएगा 1। 1 के साथ हम देखते हैं कि जो 1 है अगेन वो हमारा डिवाइजर बन चुका है, डिवाइजर 1 है तो वो 4 से स्मॉल हो गया, इसीलिए हम यहाँ पे उसके पार्टनर की हेल्प लेंगे जो हमारे पास 6 गिवन है। आप देखेंगे 1 का पार्टनर 6, 1 1 6 16, 16 हो जाएगी वैल्यू। अब हम देखते हैं कि जो 16 है वो 4 पे कहाँ पे डिवाइड करती है, मतलब कहाँ पे लाई, लाई करती है। तो हम क्या करेंगे, 16 को देखेंगे कि 4 के टेबल पर 16 4 पे जाता है, आप जानते हैं 4 के टेबल के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे हम एंटर करेंगे 4, तो हमारा आंसर आ जाएगा 24। नेक्स्ट हम सम देखते हैं 96 डिवाइडेड बाय 8। पहले हमने 4 से डिवाइड किया था, अब हम 8 से करते हैं। 96 को 8 के साथ डिवाइड करने के साथ हम देखते हैं वही रूल अप्लाई करेंगे कि अगर डिवाइडेंट है, जो हमारा डिवाइजर है उसका फर्स्ट डिजिट अगर डिवाइडेंट से स्मॉल है तब हम पार्टनर को यूज करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पे हमारा जो पार्टनर है, जो हमारा फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट डिजिट है 9 है, वो 8 से बिग है, इसीलिए यहाँ पे हम ओनली 9 को यूज करेंगे। लेकिन जो 9 है वो 8 के टेबल पर कहीं भी लाई नहीं करता, तो वही थर्ड सम के अकॉर्डिंग हम ऐसे ही करेंगे कि जो 9 से जस्ट स्मॉल वैल्यू है उसे हम देखते हैं कि 8 के टेबल पर कहाँ पे लाई होती है। 8 से बिल्कुल 9 जो स्मॉल वैल्यू है वो 8 है, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि 8 के टेबल पर जो 8 है वो 1 पे लाई करता है, तो यहाँ पे उसकी प्लेस वैल्यू एंटर करेंगे 1। अब हम जैसे थर्ड सम ने हमने परफॉर्म किया था कि जो हमारी वैल्यू आ जाएगी उसे हम आंसर में से जो हमारी वैल्यू है डिजिट 9 में से माइनस करेंगे। 9 में से 8 को माइनस करने के बाद आ जाएगा 1। यहाँ पे आप देखेंगे 1, यहाँ पे हमारा डिवाइजर बन जाएगा 1। 1 हम देखते हैं 8 से स्मॉल है, तो इसीलिए हम यहाँ पे उसके पार्टनर की नेक्स्ट डिजिट की हेल्प लेंगे जो हमारे पास 6 है। 1 6 16 बन जाएगा। अब हम 16 को देखेंगे कि 8 पे कहाँ पे लाई करता है। जो 16 है वो 8 पे 2 पे डिवाइड होता है, तो यहाँ पे हम वैल्यू लिखेंगे 2। इसी तरह से हमारा जो आंसर बन जाएगा वो 12 होगा, means 96 divided by 8 is equal to 12।
नेक्स्ट हमारे पास सम है 45 डिवाइड बाय 3। इसका मतलब ये है कि हमें 45 को 3 पे डिवाइड करना है। अगेन हम यहाँ पे चेक करेंगे कि जो डिवाइजर का फर्स्ट डिजिट है 4, वो 3 से स्मॉल है या बिग है। आप देख सकते हैं जो 4 है वो 3 से बिग है, तो यहाँ पे हम इसके पार्टनर की हेल्प नहीं लेंगे। जैसा कि आप पहले भी जानते हैं कि हम नेक्स्ट डिजिट की या पार्टनर की हेल्प तभी लेंगे जब हमारा डिवाइजर का फर्स्ट डिजिट हमारे डिवाइडेंड से स्मॉल होगा। यहाँ पे हम देखते हैं 4 है, लेकिन जो 4 है वो आप देखेंगे 3 पे कहीं पे भी डिवाइड नहीं होता। अगेन हम यहाँ से 4 से जस्ट स्मॉल वैल्यू जो कि 3 है, 3 को हम देखते हैं कि 3 पे कहाँ पे डिवाइड होता है। आप जानते हैं कि जो 3 है वो 3 पे 1 प्लेस वैल्यू आती है डिवाइड करके, तो यहाँ पे हम शो करवाएंगे 1, आप देखेंगे। नेक्स्ट हम करते हैं या नेक्स्ट हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा कि 4 में से जो हमारा आंसर था 3, 3 को माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा 1, क्योंकि 4 minus three is equal to one. Next 1 जो है वो हमारा डिवाइजर बन चुका है। 1 को हम 3 के साथ डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि जो 1 है डिवाइजर है वो हमारा 3 से छोटा हो चुका है, इसीलिए यहाँ पे हम उसके पार्टनर के साथ में हेल्प लेंगे डिवाइड करने के लिए। यहाँ पे हम क्या करेंगे, 1 5 15 हो जाएगा। अब हम 15 को चेक करेंगे कि 3 के टेबल पे कहाँ पे लाई करेगा। यहाँ पे हम देखते हैं कि जो 15 है वो 3 पे 5 पे लाई करता है, डिवाइड करके 5 आएगा, तो यहाँ पे हम 5 को शो करवाएंगे। इसी तरह से हमारा जो आंसर बनेगा वो है 15, means 45 divide by 3 is equal to 15। Last sum है हमारे पास 72 डिवाइड बाय 8। इसका मतलब ये है कि 72 को आपने 8 पे डिवाइड करना है। यहाँ पे हम चेक करेंगे फर्स्ट डिजिट जो 8 है, मीन्स जो हमारा डिवाइजर है 72, उसका फर्स्ट डिजिट जो 7 है वो हमारे डिवाइडेंड 8 से छोटा है। जैसा कि आपको पहले भी बताया है कि अगर फर्स्ट डिजिट डिवाइजर का छोटा होगा डिवाइडेंड से, तब हम उसके पार्टनर की हेल्प लेंगे, मीन्स नेक्स्ट वाले डिजिट को उसके डिवाइडेंड के साथ डिवाइड, डिवाइड के करते समय उसके साथ यूज करेंगे। तो हम यहाँ पे ओनली 7 को यूज करने की बजाय 72 को डिवाइड करेंगे 8 पे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो 72 है वो 8 पे लाई करता है 9 पे, इसीलिए हमारा सिंपली जो आंसर आ जाएगा वो 9 आ जाएगा, क्योंकि जो 72 है वो 8 के टेबल के अकॉर्डिंगली हम देखेंगे 9 पे डिवाइड होता है, इसीलिए हमारा आंसर आ जाएगा 9, mean 72 divide by 8 is equal to 9। Thank you.